हल्की ठंड में छोटे बच्चों के लिए ऐसा जैकेट बनाए तो बहुत टाइम लगेगा। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, दो दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा और बनाने में आसान और देख ही सकते हैं कितना खूबसूरत लगता है। और इसे पहन के बच्चे भी कितनी खुश है। तो चलिए बनाते हैं। Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, हमने पिछली वीडियो में ये बेबी श्रग की स्टार्टिंग की थी। हमने यहाँ से यहाँ तक बनाया था। मैंने आपको यहाँ बताया था कि एक लाइन बना के, एक एक चेन स्पेस वाला बना के बताया था कि आपको कैसे कैसे बनाना है। तो देखिए ये डिज़ाइन मैंने यहाँ तक आठ लाइन तो बनाई थी, उसके बाद फिर अगली लाइन में मैंने एक चैन स्पेस लेके देखिए यहाँ पे एक चैन स्पेस लेके एक लाइन बनाई थी, फिर दो चैन स्पेस लेके एक लाइन बनाई, दो लाइन बनाई थी, ये दो लाइन दो चैन स्पेस की है, तीन लाइन तीन चैन स्पेस की और दो लाइन फिर चार चैन स्पेस की, यानी कि टोटल दो चार पाँच छः सात आठ, आठ लाइनें बनाई हैं, यानी कि आर्म होल के बाद टोटल हमारी सिक्सटीन लाइन बन गई है। अब यहाँ से हमारा जो है अलग स्टिच बनेगी, मतलब डिज़ाइन इसी तरह की रहेगी मगर थोड़ा सा अलग रहेगा इसका स्टाइलिश लुक देने के लिए। तो चलिए इसे बनाते हैं। अगर आपको इसका फर्स्ट पार्ट देखना है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ जाके आप इसे देख सकती हैं। देखिए जो सोलह के बाद सत्रहवीं लाइन है वहाँ से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट हो रही है। अगर आपको बड़े साइज़ का बनाना है तो चार चेन स्पेस की चार लाइनें बनाएं और उसके बाद फिर ये डिज़ाइन स्टार्ट करें। अब देखिए यहाँ पे हम फिर से एक दो तीन, तीन चेन स्पेस लेंगे, ठीक है। अब ये जो है इसके अंदर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो तीन, तीन चेन स्पेस, फिर इसमें एक डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर एक दो तीन, तीन चेन स्पेस, और देखिए यहाँ पे हम इसमें नेक्स्ट में तीन डबल क्रोशिया, एक दो और ये तीन, तीन डबल क्रोशिया, दो चैन और फिर तीन डबल क्रोशिया, ठीक है। तो ये लाइन आपकी इसी तरह से बनेगी, एक दो तीन, ठीक है। ये देखिए एक बार वी स्टिच, टेन, तीन चैन स्पेस के बाद फिर एक बार इस तरह से, फिर देखिए यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन स्पेस, इसमें फिर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो तीन, तीन चैन, फिर एक और डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर एक दो तीन, तीन चैन, फिर इसके अंदर तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया, दो चैन, फिर तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन, ठीक है। तो ऐसे ही देखिए इसी तरह से आपको लास्ट तक बनाते हुए जाना है। फ्रेंड्स ये वाली रो मैंने बना ली है। अब देखिए लास्ट में है हम, यहाँ पे मैंने तीन डबल क्रोशिया बना रखा है, ठीक है। अब हमारी नेक्स्ट रो, तो देखिए हमारे पास दो तरह की डिज़ाइन है, एक तो ये वी स्टिच वाली है और एक ये तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया। तो इसमें तो आपको जैसा है वैसे ही बनाना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक दो तीन, तीन चैन और फिर देखिए इसमें एक डबल क्रोशिया, ठीक है, फिर इसमें एक डबल क्रोशिया। ये ये तो हमारी कॉर्नर की जो है ये बटन पट्टी और कच पट्टी के लिए हमने बनाया है। इसके बाद फिर यहाँ पे तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, और इसके अंदर एज इट इज़ जैसा है वैसे ही बनाएंगे। देखिए एक दो और ये तीन, ठीक है, तीन, तीन के बाद फिर दो चैन, एक दो, दो चैन, फिर वापस से इसमें तीन डबल क्रोशिया, एक दो और ये तीन, ठीक है। फिर यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन। अभी जो वी स्टिच है ना, देखिए जो वी स्टिच है इसके अंदर हम बनाएंगे छः डबल क्रोशिया, ठीक है, बिना कोई चैन स्पेस लिए। एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है। तो अब यही डिज़ाइन आपको बनानी है, ठीक है। तीन चैन, एक दो तीन, तीन चैन, फिर ये इसके अंदर आपको ऐसे ही बनाना है, तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया, दो चैन, फिर तीन डबल क्रोशिया, एक दो और ये तीन, ठीक है। फिर एक दो तीन, तीन चैन और इसमें वी स्टिच में छः डबल क्रोशिया में बनाना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है। फिर एक दो तीन। तो अब इसी तरह से ये वाली लाइन लास्ट तक बना के कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये देखिए ये वाली रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब नेक्स्ट रो में क्या करना है, देखिए यहाँ पे हम एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, फिर ये इसमें एक डबल क्रोशिया, इसमें एक और डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन। अभी देखिए जो ये हमने जो छः डबल क्रोशिया बनाया था ना, इसमें पहले वाले पे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन, फिर नेक्स्ट पे एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर नेक्स्ट पे, ठीक है, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और इसके बीच में हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है। तो ये देखिए इसी तरह से बना लेंगे। फिर यहाँ पे एक दो तीन, फिर इसके अंदर एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, ठीक है। तो ऐसे यहाँ तक इसको बना लेंगे, जैसे ये वाला बनाया है वैसे इसको बना लेंगे। इसमें छः डबल क्रोशिया एक एक चेन लेके बना लिया, फिर तीन चेन, फिर इसमें छः डबल क्रोशिया। तो ये देखिए ऐसी तरह से आपको बनाना है। इसमें आपको छः डबल क्रोशिया और ये जो छः एक साथ बनाए थे इसमें एक एक चैन लेके इस तरह से बना लेना। तो बना लेते इस रो को। ये देखिए ये रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब इसके बाद फिर से जो नेक्स्ट रो है, देखिए यहाँ पे पहले एक, दो, तीन तीन चैन, फिर इसमें डबल क्रोशिया, ठीक है, और फिर वापस से इसमें डबल क्रोशिया, फिर एक, दो, तीन तीन चैन। अब देखिए ये जो छः हमने एक में बनाए थे ना, दो जगह एक बार छः एक बार बनाया है और फिर एक में छः एक एक डबल, एक एक चैन स्पेस के साथ बनाया है। तो इसमें जो है आपको पहले वाले में एक डबल क्रोशिया बनाना है, फिर यहाँ पे हम लेंगे दो चैन, ठीक है, दो चैन के बाद, दो चैन के बाद एक डबल क्रोशिया छोड़ेंगे, अगले में फिर एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर दो चैन, फिर उसके जस्ट बगल में एक डबल क्रोशिया, ठीक है, ये हो गया। फिर वापस से दो चैन, फिर एक छोड़ के नेक्स्ट में एक डबल क्रोशिया, ये देखिए इस तरह से। अब इसके बाद फिर से यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन लेंगे। अब देखिए ये जो स्पेस है ना, इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, एक दो तीन, फिर नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, फिर एक दो तीन, फिर नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, फिर एक दो तीन, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, ठीक है, ये देखिए इस तरह से हो गया। फिर एक दो तीन, तीन के बाद फिर देखिए पहले वाले में एक डबल क्रोशिया, दो चैन, एक छोड़ेंगे, नेक्स्ट में एक डबल क्रोशिया, फिर एक दो, दो चैन, जस्ट बगल में एक डबल क्रोशिया, दो चैन, फिर ये लास्ट वाले में एक डबल क्रोशिया, ठीक है, ठीक है। तो ऐसे ही आपको बना लेना। फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन, इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन, फिर इसमें एक सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, फिर एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक दो तीन, फिर एक सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, और फिर वापस से इसमें एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक दो तीन। तो ऐसे ही देखिए जैसे हमने बनाया ना, एक में इस तरह से जोड़ना है, एक में इस तरह से, ये चार डबल क्रोशिया दो दो चैन स्पेस के साथ बनाना है। तो इस रो कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए हमारी रो कंप्लीट हो गई, ठीक है। अब ऐसे ही आपको सारी रो बनानी है, लेकिन मैं अभी स्टार्टिंग आपको बता दूंगी करना क्या है। देखिए जो चार डबल क्रोशिया ना, यहाँ पांच डबल क्रोशिया हो जाएगा, एक इसमें, एक इसमें, दो तीन चार पाँच, दो कॉर्नर वाले पे डबल क्रोशिया और बीच में तीन, और बीच में दो चैन का स्पेस। अब यहाँ पे अगर हम यहाँ पे जोड़ेंगे तो एक दो और तीन, तीन लूप बनेगा। अभी ये चार लूप है, देखिए एक दो तीन चार, ठीक है, तीन लूप, फिर दो लूप, फिर एक। तो जब ये लूप सारे ख़त्म हो जाएंगे तब हम इसे रोकेंगे। तो स्टार्टिंग अब देख लीजिए कैसे बनेगा। देखिए यहाँ पे तो पहले एक दो तीन, ये आपको कुछ नहीं करना है, इसमें डबल क्रोशिया, फिर एक डबल क्रोशिया इसमें, ठीक है, यहाँ तक एक सेम है। फिर अब देखिए यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन। अब देखिए यहाँ पे ये लूप वाला है, तो ये पहला वाला जो लूप है इसमें हम एक डबल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, फिर नेक्स्ट में एक हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, फिर एक, दो, तीन, फिर इसमें हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, फिर एक, दो, तीन, फिर इसमें हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पे अभी आपके पास चार लूप थे, एक, दो, तीन, चार, और यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, अगली लाइन में यहाँ दो, फिर एक, फिर एक भी ख़त्म, सारे ख़त्म हो जाएँगे। तो इसको लेके टोटल आपको तीन लाइन बनानी है। फिर यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चैन, इस वाले में हम पहले एक बनाएंगे, ठीक है, देखिए कॉर्नर पे, फिर दो चैन, फिर इसके बीच में यहाँ पे, यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, फिर एक, दो, फिर इसमें एक डबल क्रोशिया, ठीक है, फिर दो चैन, फिर इसमें एक डबल क्रोशिया, फिर दो चैन। अब देखिए यहाँ पे चार था, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार बन गए हैं और पांचवा हम इसमें, ठीक है। तो जब अगली लाइन आएगी तो इसमें और इसमें एक एक डबल क्रोशिया, दो चैन, फिर एक दो तीन, इसमें तीन, तो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच और छः, छः डबल क्रोशिया हमारा हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन के बाद इसमें हम एक डबल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, इसमें सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, फिर इसमें सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, फिर इसमें सिंगल क्रोशिया, ठीक है। तो देखिए इसी तरह से आपको बनाना है, ठीक है। तो बना के इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। मैं अगली लाइन भी आपको बताने की कोशिश करूंगी, वैसे इसी के आधार पे आप पूरा बना सकते हैं, ठीक है। तो इसको बना लेते हैं। ये देखिए रो हमने बना ली है। अब मैं अगली लाइन आपको बना के दिखा देती हूँ, फिर लास्ट तक बना के बताऊंगी, ठीक है। इसका देखिए यहाँ पे एक, एक दो तीन, तीन चैन, फिर यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन, तीन के बाद अब देखिए यहाँ पे जो है आपके पास ये वाला है पांच डबल क्रोशिया, तो पहले वाले बनाएंगे पहले तो, ठीक है, फिर दो चैन, फिर इसके बाद इसमें बनाएंगे एक डबल क्रोशिया, फिर एक दो। अब देखिए पहला और लास्ट ये आपको डबल क्रोशिया बनाना है, बाकी सब स्पेस में बनाना है, ठीक है। ये हो गया, फिर एक दो, फिर इसमें बनाएंगे, फिर एक दो, फिर इसमें बनाएंगे, फिर एक दो, फिर इसमें बनाएंगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे अब यहाँ चार था, पाँच हो गया, छः हो गया, फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन और फिर इसके अंदर एक डबल क्रोशिया। देखिए अब यहाँ पे चार था, एक दो तीन चार, अब यहाँ पे तीन है, अब यहाँ पे सिर्फ दो ही लूप होंगे, एक दो तीन इसमें बनाया, फिर एक दो तीन, फिर इसमें बनाया, फिर एक दो तीन, फिर हमने अब देखिए यहाँ पे दो ही लूप है, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो ऐसे ही आपको बनाते जाना है, जब आपका एक भी लूप नहीं रहेगा तब आपको इसको बंद करना है, ठीक है। तो मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमारी रो कंप्लीट हो गई है, देख सकते हैं आप यहाँ पे ये इस तरह से ये पाइनएप्पल शेप बन गया है और यहाँ पे आठ डबल क्रोशे हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसमें हमको झालर लगानी है, लेकिन उसके पहले हम यहाँ पे जो कच पट्टी बटन पट्टी बनाई है इसमें हमें कंगूरे बनाने, क्योंकि सिंपल सिंपल सा है तो अच्छा नहीं लग रहा है। तो अब देखिए यहाँ पे जहाँ हमने जोड़ा है ये कंगूरे आप अपने हिसाब से एडजस्ट करके बना सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ पे ये जोड़ा है हमने, इसी में इस तरह से एक पहले सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर देखिए इसमें, ठीक है, इसको छोड़ेंगे, इसमें हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः डबल क्रोशिया हो गया। अब देखिए इसमें बनाया, इसको छोड़ेंगे और ये जो, ये देखिए जो यहाँ पर है, ये इसमें, इसमें हम इसे सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे इस तरह से, ठीक है। अब देखिए एक दो तीन, तीन का आपको सेट लेना है, बीच में हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे और कॉर्नर पे जोड़ेंगे, इसमें हम छः डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, हो गया। अब इसका देखिए इसको इसमें बनाया हमने, इसको छोड़ के ये जो सिर्फ एजिंग है, देखिए जो कॉर्नर में इन दोनों का जो जॉइंट है वहाँ पे हम इसे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। तो ऐसे आपको लास्ट तक बना लेना है गले तक। ये देखिए ये हमने यहाँ तक लास्ट तक बना लिया है, तो इसको हम यहाँ पे स्टार्टिंग में जोड़ेंगे, ठीक है। अब जोड़ने के बाद ये जो पहला वाला देखिए हमने लूप बनाया था, तो पहले लूप में इस तरह से एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन, और फिर इसमें चार डबल क्रोशिया, एक दो तीन और ये चार, ठीक है, चार डबल क्रोशिया हमने बनाया। और इसके बाद नेक्स्ट वाले जो ये हमारा लूप था इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन, चार डबल क्रोशिया, एक दो तीन और ये चार, चार डबल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट वाले में हम इस तरह से इसे सिंगल क्रोशिया जोड़ देंगे, ठीक है। तो ऐसे हमको गले में बना लेना है। ये देखिए ना गले बना लिया है। अब इसको आपको देखिए जो गले वाला बना है इसको आपको इसी में जोड़ना है, ठीक है। इस तरह से इसी में हम सिंगल क्रोशिया जोड़ेंगे। फिर वापस जैसे हमने ये इस साइड बनाया था ना, ये वाला देखिए जो इस साइड जैसे बनाया था वैसे ही हम सेकंड साइड भी बना लेंगे। तो बना कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए इसको हमने बना लिया। अभी जो लास्ट वाला है इसको हमने यहाँ पे कट कर दिया है, इसको पीछे हाइड कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से इसको लेके ये, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा ऊन है इसको हम यहाँ पे कट कर देंगे। अब हम इसमें यहाँ पे आपको बटन लगा लेना है, तीन बटन लगा लेंगे और इसके अंदर आपको झालर लगानी है, ठीक है। तो ये देखिए मैंने ये ऊन के इतने लंबे लंबे लच्छे बनाए हैं, तो इन लच्छों को आपको ऐसे करना है, अपने हिसाब से आप छोटे बड़े लगा सकती हैं। फिर इसके अंदर, इसके अंदर लेंगे, ऐसे इसको डालेंगे और इसको इसको आपको निकाल लेना है, ठीक है।
ये देखिए, इस तरह से, ठीक है। तो ऐसे ही हम इसमें सब में इसको लच्छों को लगा लेते हैं। देखिए मैंने झालर लगा ली है, मैंने कुछ में कटिंग भी कर दी, तो इस तरह से ये हमारा जो श्रग है वो बन के तैयार हो गया है। मैं इसको आपको बच्चे को पहना के फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए तैयार हो गया और पहन के बच्ची कितनी खुश लग रही है। ये आठ साल की है और इसके लिए मैंने बनाया है, बहुत ही प्रिटी लुक है। तो आप भी इसे बनाइए, अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you, have a nice day.